नमस्ते बच्चों, कैसे हैं आप? स्वागत है आपको RinaAcademy में। आशा करती हूँ कि आप ठीक होंगे। आज मैं आप लोगों के लिए pankhudiya hindi पाठमाला सिक्स से पाठ दस तुलसी के दोहे लेकर आई हूँ। इस समय कोविड की सिचुएशन चल रही है और बहुत ज़्यादा कोविड फैली हुई है, तो आप घर में रहें और स्टडी को पूरा कीजिए। कवि परिचय। कवि परिचय यानी यह दोहा, तुलसी का दोहा किसने लिखा है? तुलसीदास ने लिखा है। hindi साहित्य के महान कवि तुलसीदास का जन्म राजापुर उत्तर प्रदेश में 1532 ईस्वी में हुआ था। इनके पिता का नाम आत्माराम और माता का नाम हुलसीबाई था। इन्होंने प्रसिद्ध रामचरितमानस की रचना की। ये समन्वयवादी थे। तुलसी तुलसी द्वारा रचित प्रमुख ग्रंथ इस प्रकार हैं, यानी तुलसीदास ने इन इन ग्रंथों की रचना की, जैसे रामचरितमानस, रामलला, नहुछु, वैराग्य संदीपनी, वैरव रामायण, पार्वती मंगल, जानकी मंगल, रामाज्ञा प्रश्न, दोहावली, कवितावली, कृष्ण गीतावली और विनय पत्रिका आदि। इनकी मृत्यु 1623 ईस्वी में हुई। तो चिल्ड्रेन, इस तरह आप कवि परिचय को अच्छे से याद कीजिए। तुलसीदास के दोहा पढ़ने से पहले मैं आप लोगों को कुछ बताना चाहती हूँ। तुलसीदास बहुत ही अच्छे व्यक्ति थे। उनके दोहों का वाचन बहुत ही अच्छा था। बच्चों, इसकी व्याख्या मैं शुरू से एंड तक करूंगी। तो आप तुलसीदास जी हमेशा मीठे वचनों से सुख पाते थे, कभी वो झूठे वचन नहीं बोले। तुलसीदास एक महान कवि थे और वो हमेशा राम की भक्ति करते थे। तो चलो बच्चों, दोहा शुरू करते हैं और उसके अर्थ को मैं बताती हूँ। तुलसी मीठे वचन से सुख उपजत चा चहु ओर, वसीकरण एक मंत्र है, परिहर वचन कठोर। मधुर वचन ते तात मीट जात मीट, उत्तम जन अभिमान, तनिक शीत जल सो मिटे, जैसे दूध उफान। काम क्रोध मत लोभ की, जब लौ मन में खाई, तब लौ पंडित मूरखो, तुलसी एक समान। गोधन गजधन बारी धन बाजी धन और रतन धन खान, जब आवत संतोष धन सब धन धूरी समान। राम नाम मणि दीप धरु जिह देहरी द्वार, तुलसी भीतर वाहरो जो चरसी उजियार। सुर समर करनी करही कही न जान वही आपु, विद्या मान रन पाई रिपु कायर कथई प्रतापु। तो बच्चों, तुलसी तुलसीदास जी इस दोहे में क्या बताना चाहते हैं कि अमूल्य शिक्षा है। शिक्षा हमारा क्या है? अमूल्य है। और इसमें वो सीख देते हैं कि हमेशा शत प्रतिशत खरी उतरना चाहिए। तो आइए पहला दोहे का मीनिंग बताती हूँ। तुलसी मीठे वचन ते सुख उपजत चहु ओर, वसीकरण एक मंत्र है, परिहर वचन कठोर। कहने का मतलब है कि प्रस्तुत दोहे में तुलसीदास जी कहते हैं कि मीठे वचनों से सुख मिलता है। मीठे बोल एक वशीकरण मंत्र है जो कठोर वचनों को दूर करता है, यानी हमेशा हमें मीठी वचन बोलनी चाहिए। दूसरा दोहा, मधुर वचन ते जात मीठ, उत्तम जन अभिमान, तनिक शीत जल सो मिटे, जैसे दूध उफान। तुलसीदास जी कहते हैं कि प्रस्तुत दोहे में मधुर वचनों से बड़े बड़े अभिमानों का अभिमान भी मिट जाता है, जैसे दूध में उफान आने पर सीता जल के छिड़कने मात्र से उफान खत्म हो जाता है, उसी तरह मीठे वचन का भी असर होता है। यानी कहने का मतलब कि हमेशा मीठा वचन बोलने से कड़ा से भी कड़ा चीज दब जाता है। तीसरा देखिए, काम क्रोध मद लोभ की जब लो मन में खान, तब लो पंडित मूर्खो तुलसी एक समान। तुलसी तुलसीदास जी कहते हैं कि जब एक मनुष्य के अंदर काम क्रोध लोभ का भाव रहेगा तब तक ज्ञानी और मूर्ख दोनों एक समान ही हैं।
तीसरा देखते हैं, गोधन गज धन बाज धन और रतन धन खान, जब आवत संतोष धन सब धन धूरी समान। तुलसीदास जी कहते हैं कि जिसके जीवन में संतोष आ जाता है उसके समान सारे धन मिट्टी के बराबर हो जाता है। यानी जो लोग संतोष धन को प्राप्त करते हैं वो सारी चीजें उन्हें मिट्टी की समान दिखती है। राम नाम मणि दीप धरु जी देहरी द्वार, तुलसी भीतर बार बाहरो जो चाहसी उजियार। तुलसीदास जी कहते हैं कि राम नाम का दीप जिह्वा रूपी देह पर जला कर देखो, अंदर बाहर प्रकाश ही प्रकाश हो जाएगा। यानी कहने का मतलब राम का ध्यान करने से अंदर और बाहर ज्ञान रूपी प्रकाश तुमको मिलेगा, अर्थात ज्ञान का विनाश हो जाएगा, अज्ञान का विनाश हो जाएगा और ज्ञानोदय होगा और तुम्हारे भीतर एक अवर अवर्गणीय व अवर्णनीय शांति हो जाएगी। अगला देती है, देखिए, सुर समर करनी करही कही न जाना वही आपू, विद्यमान रन पाई रिपु कायर कतही प्रतापू। तुलसीदास तुलसीदास वीरों के गुणों पर प्रकाश डालते हुए कहते हैं कि सूरवीर युद्ध में डटकर शत्रुओं का मुकाबला करते हैं, अपनी प्रशंसा कभी नहीं करते, किंतु कायर अपने प्रताप को कह, कहते नहीं थकते। यानी सूर हमेशा सूर वीर हमेशा अपनी वीरता की नहीं, अपनी युद्ध भूमि पर डटकर शत्रुओं के लिए करते हैं और कायर हमेशा भागने के चक्कर में रहते हैं। तो बच्चों, इन सारे दोहों का मीनिंग मैं वीडियो के एंड में दे दूंगी, आप उसको अच्छी से अच्छी इस दोहे के साथ उसकी मीनिंग को याद करिए, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तुलसी के दोहे बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आइए स्त्रोतलेख देखते हैं। तुलसी उत्तम अभिमान तनिक क्रोध संतोष विद्यमान रिपु कथई परिहरु। नए वचन मधुर मीठे। नए शब्द क्या है? मधुर मीठे को कहते हैं। ते से परिहरु दूर करना, वशीकरण वश में करना, उफान उबाल, रिपु शत्रु, धूरी धूल, चहु चारो, उपजल उत्पन्न, शीत ठंडा, मंद अहम। तो बच्चों इस तरह श्रुतलेख और नए शब्द हर लेसन को आप लोग याद कीजिए, जिससे क्या होगा कि आपके पास शब्द का भंडार हो जाएगा। आइए देखते हैं मौखिक प्रश्न और लिखित प्रश्न। जैसे कि वीडियो में मैं बताती हूँ कि इसको प्रश्नों को मैं पढ़ देती हूँ और इसका उत्तर मैं वीडियो के एंड में दे देती हूँ। इस व्यक्ति व्यक्तियों के इसकी भावार्थ को भी मैं दे दूंगी, लेकिन यहाँ पे मैं प्रश्नों को पढ़ देती हूँ। मौखिक प्रश्न, मीठे वचन किस प्रकार जीवन में प्रभाव डालते हैं?
तो बच्चों, आप इसका उत्तर वीडियो के एंड में मैं आपको दे दूंगी, तो आप लोग देख लीजिए। लेकिन यहाँ पे मैं एक बार आपको बता देती हूँ कि मीठे वचन वशीकरण मंत्र की तरह जीवन में प्रभाव डालते हैं। अगला प्रश्न देखिए, दूध के उपान का उदाहरण देकर तुलसी हमें क्या संदेश देते हैं? तो हमारा उत्तर होगा, मीठे वचन शीतल जल के वे छींटे हैं जो उफान की तरह आकर क्रोध को शांत कर देते हैं। तीसरा देखिए, हमारे जीवन में कौन कौन से शत्रु हैं? हमारा उत्तर होगा, हमारे जीवन में काम, क्रोध, मद, लोभ शत्रु हैं। अगला प्रश्न, संतोष धन क्या है? हमारा उत्तर होगा, संतोष धन सबसे बढ़कर होता है। यदि वह हमारे मन में आ जाता है तो दुनिया के समान धन दौलत धूल के समान लगने लगता है। लिखित प्रश्न देखते हैं, नीचे दिए गए दोहे का भावार्थ लिखिए। ये भावार्थ है, उसका हमको मीनिंग लिखना है। काम क्रोध मद लोभ की जब लो मन में खान, तब लो पंडित मूर्खो तुलसी एक समान। तुलसी जी कहते कह रहे हैं कि जब मन में काम, क्रोध, अभिमान और लालच आ जाता है तब पंडित अर्थात ज्ञानी और मूर्ख सभी एक समान हो जाते हैं। अर्थात ज्ञानी व्यक्ति भी ज्ञान की बातें भूलकर मूर्खों के समान व्यवहार करने लगता है। अगला प्रश्न देखते हैं, तुलसी मीठे वचन से ते सुख उपजत चहु ओर, वशीकरण एक मंत्र है, परिहर चर परिहरु वचन कठोर। हमारा मीनिंग होगा, प्रस्तुत दोहे में तुलसीदास जी कहना चाहते हैं कि मीठे वचनों और मधुर वाणी से चारों ओर सुख का वातावरण बनता है। ये वशीकरण मंत्र के समान है। मीठे वचनों से किसी को भी अपने वश में किया जा सकता है, इसलिए कठोर वचनों को अपने से दूर रखना चाहिए, अर्थात कठोर वचनों का प्रयोग नहीं करना चाहिए। दूसरा देखिए प्रश्न, उन पंक्तियों को लिखिए जिनमें भाव आए हैं। क, गाय धन घोड़ा धन सब धन धूल समान होते हैं। तो इसमें क्या होगा? हमारा उत्तर होगा पंक्तियों को, पंक्तियों के भाव यानी उसका मीनिंग पूछ रहा है। गोधन गजन गजधन बाजी धन और रतन धन खान, जब आवत संतोष धन सब धन धूरि समान। दूसरा देखिए, मीठे वचनों से क्रोध शांत होता है, जैसे उफान दूध में ठंडे पानी का छिड़काव काम करता है। मधुर वचन ते जात मीट, उत्तम जन अभिमान, उत्तम जन अभिमान, तनिक तनिक शीत जल सो मिटे, जैसे दूध उफान। तो बच्चों ये वाला, ये हमारा इसका उत्तर होगा और पहला का उत्तर हमारा ये होगा, ये दूसरा का और ये पहला का उत्तर हमारा होगा। तो आप इसको लिख सकते हैं।
यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्या बोल रहा है, पढ़िए और समझिए। इसको पढ़कर और समझना है। hindi भाषा में कई बार एक शब्द होता है, पर जब पर वह अलग अलग संदर्भ में प्रयुक्त होता है तब तथा प्रयोग के आधार पर उसका अर्थ बदल जाता है। जैसे पानी शब्द जल, लज्जा, लालच, इज्जत, यानी पानी, जल, लज्जा, लालच, इज्जत आदि को सूचित करना है तो दोहे कविताओं में ऐसे कई शब्द होते हैं जिसका प्रयोग बार बार होता है, किंतु प्रत्येक अवसर पर इसका प्रयोग अर्थ भिन्न होना होता चला जाता है। जैसे यह प्रसिद्ध होता है, जैसे रहीमन पानी राखिए, बिन पानी सब सून, पानी गए न ऊपर उबरे, मोती मानुस चून। यानी कहने का कहने का मतलब है बच्चों कि कुछ शब्द ऐसे होते हैं जो पानी जल के लिए भी प्रयोग होते हैं और पानी अदर ऊपर मतलब लज्जा के लिए भी प्रयोग होते हैं। ठीक है, लालच के लज्जा के लिए प्रयोग होते हैं, लालच के लिए प्रयोग होते हैं, इज्जत के लिए। तो उसी तरह ये उसका मीनिंग, जैसे बिन पानी सब सून है, यानी लज्जा यहाँ पे यूज हुआ है, यहाँ पर पानी यानी सर के ऊपर जाने के लिए यूज हुआ है। तो कुछ शब्द ऐसे होते हैं जो बार बार यूज होते हैं लेकिन मीनिंग डिफरेंट होता है। विलोम शब्द मतलब उल्टा शब्द, अपोजिट वर्ड, मीठा, कड़वा, संतोष, असंतोष, कठोर, मुलायम, भीतर बाहर, मूर्ख, ज्ञानी, उत्तम, निष्कृष्ट। पर्यायवाची शब्द यानी एक एक व्यक्ति के कई नाम, शॉर्टकट में मैं आपको बता रही हूँ, एक व्यक्ति के कई नाम। जल, पानी, नीर, यानी जल को पानी, जल भी बुला बुला सकते हैं, पानी भी और नीर भी। द्वार, द्वाराजा, द्वा, दरवाजा, दर, रिपु, दुश्मन, शत्रु, लोभ, लालच, लिप्सा, मद, अहंकार, घमंड, मन, हृदय, चित्त। नीचे दिए गए वाक्यों के रंगीन विशेषण शब्दों को सही भेद पहचानिए। यानी विशेषण आपने पढ़ा है बच्चों कि विशेषण के कितने भेद होते हैं, विशेषण के पांच भेद होते हैं। और विशेषण किसे कहते हैं, संज्ञा की विशेषता बताता है उसे विशेषण कहते हैं। और विशेषण के कितने भेद होते हैं, विशेषण के पांच भेद होते हैं। कौन कौन, संज्ञावाचक विशेष, संख्यावाचक, गुणवाचक, सर्वनामिक, संख्यावाचक और परिमा परिमाणवाचक विशेषण। तो यहाँ पे हमको टिक लगाना है कि कौन सा कहाँ पे विशेषण होगा। खरगोश एक बुद्धिमान जानवर है, यहाँ पे संख्यावाचक होगा क्योंकि खरगोश एक है। पेड़ पर अनेक पक्षी है, यहाँ पे संख्यावाचक अनेक यहाँ पर दर्शाता है। सरिता एक साहसी और प्रतिभाशाली लड़की है, इसमें गुणवा गुणता की विशेषता बता रही, इसलिए गुणवाचक। यह सड़क तीन किलोमीटर लंबी है, परिमाणवाचक होगा क्योंकि यह आ, कितना किलोमीटर को दर्शा रहा है, इसलिए परिमाणवाचक। तुम्हारा छोटा भाई बुला रहा है, यहाँ पे सर्वनामिक विशेषण क्योंकि यहाँ पे तुम्हारा का प्रयोग किया गया। तो बच्चों इस तरह विशेषण किसे कहते हैं, विशेषण के कितने प्रकार होते हैं और उसकी डेफिनेशन, उसकी परिभाषा को याद करिए एक बार।
आइए यहाँ पे देखते हैं तुलसी और और सूरदास के बाल राम बाल कृष्ण से जुड़े दोहों का संकलन कीजिए, उनमें निहित भावों की चर्चा कक्षा में कीजिए। यानी तुलसीदास और सूरदास के दोहों की चर्चा अपने कक्षा में करिए। कुछ करने के लिए यानी यह एक्टिविटी है बच्चों। इस एक्टिविटी में क्या करना है, दिए गए पेड़ के फलों में दोहे से जुड़े कुछ शब्दों को छांट कर ढूंढ कर दोहे लिखिए। यानी इसमें से कुछ कुछ शब्द है, इसको जोड़ जोड़ के यहाँ पे लिखना है। तो मैंने लिखा है यहाँ पे क्रोध, रिपु, मीठे, लोभी, धन, दूध। यहाँ पे मैंने प्रश्न और उत्तर को दे दिया है, यहाँ पे ओरल प्रश्न को दे दिया है, यहाँ पे ओरल आंसर को भी दे दिया है। तो बच्चों इस तरह आप अपने नोट्स को कंप्लीट करिए। और इस दोनों प्रश्नों का मैंने उत्तर आपको स्टार्टिंग में ही बता दिया कि कौन सा आंसर होगा। तो you should complete your notes. यहाँ पे मैंने दोहों का भावार्थ दे दिया, यानी मीनिंग दे दिया है। तो बच्चों दोहे पढ़िए और भरवा भावार्थ को यहाँ पे या जो मीनिंग है इसको याद करिए। लेकिन इतना भूलिए मत कि हमको तुलसीदास के दोहों को याद करना है विथ भावार्थ, यानी मीनिंग के साथ में आपको याद करना है। इसीलिए मैंने दोहों का अर्थ दे दिया है। अगर आपको ये वीडियो बहुत अच्छा लगता है, सपोर्टिव लगता है, तो प्लीज़ मेरे वीडियो को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ही ना भूलें। सब्सक्राइब के साथ साथ शेयर करना भी बिल्कुल ही ना भूलें। अगर आप मेरे चैनल पे न्यू आए हैं तो please subscribe my channel. Thanks for watching my video. अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना बिल्कुल ही ना भूलें। Stay home, stay safe.